हाव रफीक्स सैमसंग ओन सेवन प्राइम इंकामिंग कॉल प्राइम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर इंकामिंग कर सकते हैं इंकामिंग कॉल के रिलेटे दोस्तों याप पर जितने भी सॉलूइशन से मैं आपको इस वीडियो पर देने वाला हूँ जैसे कि दोस्तों याप मान लेजे कुछ सेटिंग्स के वज़े से प्रॉब्लम आ रहा है उसको कैसे सॉल्फ करना है और किसी भी तरह के का प्रॉब्लम इशू हो सकते हैं तो वीडियो आन तक जरू देखे यहाँ पर इंकामिंग कॉल प्रॉब्लम आपका जरू फिक्स हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइको क को क्लिक करें और अगर आप आनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पर आपको करना क्या है अगर आपको इंकामिंग कॉल में किसी भी तरह का प्रॉ यहाँ पर आपको क्या करना है ब्लोक नंबर पर जाना है और चेक करना है आपके ब्लोक अन्नौन प्राइविट नंबर ओन है या ओफ है तो इसको आप ओफ करके रख दीजिए ठीक है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो आपका वाइफाई कॉलिंग बन होना क्योंकि वाइफाई करनेक रहेगा और अगर कोई कॉल करते तो कई बार दोस्तों यहाँ पर क्या होते कॉल लग नहीं पाते ठीक है तो आपको यह चीज़ ध्यान पर रखना है एं देन दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है सप्लिमेंटरी सर्विस में आपको चेक करना ठीक है मान लेजिए इंकामिंग कॉल पर आपका यह लागा हुआ है कि यह ऑन किया हुआ है तो आपको यह बंद करना होगा ठीक है उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखें सौल्फ हो जाएगा प्रोब्लम तो पहले चीज़ आपको यह सारे बेसिक नोलेज रखना बह देना है ठीक है तो आप यह सारे solution कर सकते हैं यहाप एंड देन दोस्तों यहाप और अगर आपको नेट्रोक के related कोई भी इश्व है तो जाए दोस्तों आपने mobile के setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है simply scroll down करना है general management management पर जाना है reset option select करना है और उसके बाद reset network setting पर क्लिक करते हुए mobile setting को reset कर देना है और mobile pattern या फिर password भरके उसको reset करना है उसके बाद दोस्तों जाए connection connection पर जाके आपको mobile network select करना है network mode पर जाके network को switch करना है network network दोस्तों check करें 4G, 3G, 2G जो भी आपकी area में चल रहा है वो यूज़ करें अगर आपको confusion हो रहा है तो network operator पर जाए select network automatically का option on है तो इसको बन कर दीजिए manual network दिखाई देगा जो भी network available है आप उसको connect करके यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो यह सारे solution करने के वार आपका problem इनी चांस अगर आपको incoming call के related कोई भी problem आते हैं तो आप डारेकली customer service को call करके पूछ लेना ठीक है मैं आपको यही suggest करूंगा अगर आपका अगर आपके जियो से नहीं रहा है तो दूसरे से करके देख सकते ठीक है तो इस तरह के से आप यह भी कर सकते हैं तो बस दूस्तो इंकामिंग कोल के related जितने भी मैंने solution था वो दे लिया आपका problem इसी तरह के से fixed होगा उमीड करते वीडियो आपको पसंद होगा thanks for watching